हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? मैं तो बहुत बढ़िया हूँ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Alternating Current के बारे में। तो जो पिछला हम लोगों ने वीडियो किया था एसी जनरेटर वाला, वहां पर हमने देखा था कि किस तरह से एक दो मैग्नेटिक पोल्स के बीच में अगर हम एक कॉइल को रोटेट करते तो यहाँ पर एक करंट जनरेट हुआ था, और करंट जो हमारा जनरेट हुआ था वो थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का करंट था। अभी तक हम लोगों को पता था कि करंट किस टाइप का होता है भाई साहब, कि किसी एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में करंट क्या कर रहा है, मूव कर रहा है, और उसका मैग्नीट्यूड क्या है, कांस्टेंट है। तो ऐसे टाइप के करंट को हम क्या बोलते थे, डीसी। सीधा साधा हमारा ये बच्चा था, ठीक है, सीधा क्या कर रहा था, फ्लो कर रहा था। लेकिन जब हमने यहां पर देखा, फैराडे अंकल ने जब हमको यहां पर क्या करा, मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एक कॉइल को घुमाया, तो हमको एक इस तरह का करंट मिला जो क्या कर रहा है, टाइम के साथ साथ अपनी मैग्नीट्यूड को चेंज कर रहा है, एज वेल एज डायरेक्शन को चेंज कर रहा है पीरियोडिकली, ठीक है। तो ऐसे करंट को हम क्या बोलते हैं, Alternating Current, ठीक है। जो भी करंट या वोल्टेज इस तरह से चेंज होगा उसको हम क्या बोलने वाले हैं, Alternating Current. इस तरह से चेंज होने का मतलब क्या है कि पीरियोडिकली अपनी डायरेक्शन को वो क्या करे, चेंज करे। फॉर एग्जाम्पल डीसी करंट है तो वो उसके जो इलेक्ट्रॉन्स है, इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो की वजह से करंट फ्लो होता है। तो डीसी करंट में इलेक्ट्रॉन्स कैसे फ्लो कर रहे हैं, एक डायरेक्शन में। ये लेट से कि ये हाथ मेरा इलेक्ट्रॉन है तो ये क्या कर रहे हैं, एक डायरेक्शन में क्या कर रहे हैं, फ्लो कर रहे हैं। लेकिन एसी में क्या हो रहा है, एसी में क्या हो रहा है, देखिए इस डायरेक्शन में गया, फिर इधर आया, फिर इधर गया, फिर इधर गया। तो पीरियोडिकली जब ये अपनी डायरेक्शन को चेंज करेंगे तो ऐसे करंट को हम लोग क्या बोलने वाले हैं यहाँ पर, Alternating Current, ठीक है। आज हम इसी के बारे में कुछ और डिटेल में हम लोग जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो इस Alternating Current में देखिए कि आपका जो मैग्नीट्यूड है वो लगातार क्या हो रहा है, चेंज, और डायरेक्शन पीरियोडिकली क्या हो रही है, चेंज। तो यहाँ पर ये जो मैक्सिमम वैल्यू को अटेन करता है इसको हम क्या बोलते हैं, पीक वैल्यू, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ईएमएफ की बात कर रहा हूं तो ये ईएमएफ और ये पीक वैल्यू क्या हो गई आपकी, ई नॉट, ठीक। नाउ देखिए कुछ एक स्पेसिफिक टाइम के बाद ये क्या करेगा, अपने आप को रिपीट करेगा ना, मतलब कि जैसे ही इस कॉइल का एक टर्न कंप्लीट होगा फिर से वापस से आपका जो वेव फॉर्म है वो यहीं से स्टार्ट होना स्टार्ट होगी, मतलब ये इस तरह से अपने आप को क्या करेगा, कंटिन्यू करेगा, ठीक है। तो जितने टाइम में ये एक साइकिल कंप्लीट करता है, एक साइकिल का मतलब क्या होता है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव डायरेक्शन, ठीक है। लेट से इस डायरेक्शन को पॉजिटिव बोला, इसको नेगेटिव, तो एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, वन कंप्लीट साइकिल। तो जितने टाइम में कंप्लीट कर रहेगा उसको हम क्या बोलते हैं, टाइम पीरियड। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यहां पर आता है इसकी फ्रीक्वेंसी। देखिए फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है कि कितनी साइकिल्स कंप्लीट हो रही है एक सेकंड के अंदर, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कि लेट से कि ये जो टाइम है वो कितना है, एक सेकंड, तो यहां पर कितना हो रहा है देखो आपका वन साइकिल पर सेकेंड, ठीक है। एक सेकंड में कितनी, एक साइकिल कंप्लीट हो रही, तो इसकी जो फ्रीक्वेंसी वो कितनी हो गई, वन साइकिल। नाउ अब अगर मैं इस कॉइल को रोटेट कर रहा हूं, ठीक है, तो एक बार मैंने को रोटेट करने में अगर एक सेकंड लगा तो इसकी जो फ्रीक्वेंसी होगी वो कितनी होगी, वन साइकिल पर सेकंड। नाउ अब मैं क्या कर रहा हूं कि इसकी स्पीड को बढ़ा रहा हूं, इसको जो घुमाने की स्पीड है इसको मैंने क्या करा, डबल कर दिया। डबल कर दिया मतलब कि क्या, एक सेकंड में अब ये जो कॉइल है वो दो बार रोटेट हो रही कंप्लीटली। तो अगर ये आपकी दो बार रोटेट हो रही है तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा, देखिए आपका जो करंट फ्लो हो रहा है, करंट जो जनरेट हो रहा है वो भी क्या होगा, एक साइकिल ये कंप्लीट हो गई, दूसरी साइकिल ये कंप्लीट हो गई। देखिए एक सेकंड के अंदर क्या हो रही है, अभी आपकी यहाँ पर दो साइकिल्स कंप्लीट हो रही। तो now frequency कितनी हो गई, टू साइकिल्स पर सेकेंड। मतलब कि देखिए जितनी बार आपकी जो साइकिल से यहाँ पर कंप्लीट होगी उतनी यहाँ पर क्या होने वाली है आपकी फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी एसी का बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर प्रॉपर्टीज होती है, हम ऐसा कह सकते हैं, ठीक है। क्यों? देखिए यहाँ पर एक और चीज आप देख रहे होंगे कि जब आपकी इसकी फ्रीक्वेंसी कम थी तो इसका जो मैग्नीट्यूड था, इसका जो पीक पॉइंट था वो क्या था, कम था। और जब हमने इसकी फ्रीक्वेंसी को डबल किया तो इसका जो पीक है वो भी क्या हो जाता है, डबल। कैसे होता है इसको इधर से समझते हैं। हमने देखा था कि E is equal to कितना आया था, E naught sine omega T, AC generator में हमने निकाला था इस वैल्यू को, और ई नॉट यहाँ पर क्या था आपका, N B A omega sine omega T, ठीक है। नाउ ध्यान से देखिए कि आपका जो ई है वो किसके प्रोपोर्शनल है, ओमेगा के, और ओमेगा क्या है यहाँ पर आपका एंगुलर स्पीड, कितना तेजी से हम इसको घुमा रहे हैं, ठीक है, एंगुलर स्पीड, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ओमेगा चेंज होगा, जैसे ही हमने क्या करा यहाँ पर टाइम जो था उसको हाफ कर दिया। पहले एक साइकिल एक सेकंड में कंप्लीट हो रही थी, अब एक सेकंड में दो साइकिल कंप्लीट हो रही, मतलब टाइम हमारा क्या हो गया आधा, और टाइम अगर आधा हो गया तो हमारा ओमेगा क्या हो गया डबल, और ओमेगा अगर डबल हो गया तो आपका जो ई है वो भी क्या हो गया डबल। मतलब कि यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, इस फ्रीक्वेंसी को वेरी करके हम इसके मैग्नीट्यूड को क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू उसको हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं। अब अगर मैं जनरली बात करूं तो जो एसी की फ्रीक्वेंसी हमारे यहाँ यूज की जाती है वो होती है आपकी 50 हर्ट्ज। इंडिया के अंदर जो फ्रीक्वेंसी यूज की जाती है वो कितनी होती है, 50 हर्ट्ज। इसका मतलब क्या है कि हमारा जो Alternating Current यहाँ पर प्रोड्यूस हो रहा है वो एक सेकंड के अंदर 50 साइकिल्स कंप्लीट कर रहा है, और एक साइकिल कंप्लीट करने का मतलब है एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, मतलब कि एक 50 बार पॉजिटिव साइकिल आई, 50 बार नेगेटिव साइकिल आई है, ठीक है। 50 हर्ट्ज का मतलब क्या है कि 50 पॉजिटिव एंड 50 नेगेटिव साइकिल्स यहाँ पर क्या हुई है, कंप्लीट हुई है। मतलब कि 100 बार हमारा जो करंट है उसने डायरेक्शन को क्या करा है, चेंज करा है, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव। एक साइकिल में दो बार हो रहा है, देखिए पॉजिटिव और नेगेटिव, तो 50 साइकिल में कितना, 100 बार उसने अपनी डायरेक्शन को क्या करा है, चेंज करा है। या इसको हम ऐसा भी देख सकते हैं, 50 हर्ट्ज का मतलब होता है कि ये जो कॉइल है इसको हमने क्या करा है, 50 बार घुमाया एक सेकंड के अंदर, ठीक है, इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, ठीक है। तो यहां से जनरेट हुआ आपका 50 हर्ट्ज। कहीं पर नॉर्थ अमेरिका के अंदर इसको यूज किया जाता है 60 हर्ट्ज। अब इसका कोई ऐसा एग्जैक्ट रीजन नहीं है कि क्यों हम इसको 50 और 60 यूज करते हैं। हिस्टोरिकल रीजन से इसके पीछे कि जब आ, जब पहली बार Alternating Current के बारे में बात हुई, इसके यूज के बारे में बात हुई, तो हम लोगों ने जो जनरेशन किया इंडिया यूरोप ने, वो 50 हर्ट्ज पे काम किया, और जो अमेरिका हुआ, नॉर्थ अमेरिका और कुछ अदर कंट्रीज, उन्होंने 60 हर्ट्ज पे काम किया, और उसी के अकॉर्डिंग सारी जो डिवाइसेस है, मशीनरी, वो डिजाइन की। तो बाद में अमेरिका ने ट्राई भी किया कि इसको चेंज करके 50 पर मूव करे, लेकिन वो पॉसिबल नहीं हो पाया, क्योंकि एक बार जब सारी की सारी आपकी डिवाइसेस बन चुके थे, ठीक है, तो अब इसको चेंज करना हमारे लिए क्या था यहाँ पर काफ़ी डिफिकल्ट, तो इस वजह से वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया। बट इससे कोई इतना फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। उन्होंने, उन्होंने, उन्होंने जो डिवाइसेस डिजाइन की वो 60 के अकॉर्डिंग किया, हमने जो किया है वो 50 के अकॉर्डिंग किया। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट और मेन क्वेश्चन ये आता है एसी क्या होता है वो हम समझ गए, इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होता है वो अब हम समझ गए। फ्रीक्वेंसी अगर हम बढ़ाएंगे तो उसके साथ में इसका जो मैग्नीट्यूड है, इसका जो ई की वैल्यू है, ईएमएफ की जो वैल्यू है या करंट की जो वैल्यू है वो भी क्या हो रही है, बढ़ रही है। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है वाई एसी। एसी का हम यूज क्यों कर रहे हैं? हमारे पास जब ये सीधा बच्चा है डीसी वाला, तो हम इस एसी को क्यों लेकर आए पिक्चर में? क्या, क्या इसका यूज है और क्यों हम घरों के अंदर एसी का यूज करते हैं, इसको आज हम समझते हैं। देखिए, अभी तक हम लोगों ने जितना भी कुछ पढ़ा है ट्वेल्थ के अंदर, वहां पर हमने देख लिया है कि हमारे पास कैपेसिटर्स होते हैं, हमारे पास इंडक्टर्स होते हैं। कैपेसिटर इंडक्टर दोनों क्या करते हैं, एनर्जी को स्टोर करते हैं, ठीक है। बैटरीज है हमारे पास जिसके अंदर क्या होती है, आपकी एनर्जी स्टोर होती है। Now question ये आता है कि एनर्जी को स्टोर करना तो हम सीख गए, लेकिन अगर हमको उसको एक्चुअल में यूज करना है, प्रैक्टिकल अगर मैं बात करूं, तो उस एनर्जी को हमको ट्रांसफर भी करना पड़ेगा। एनर्जी एक जगह जनरेट हो गई या स्टोर हो गई, वहां से उसको दूसरी जगह क्या करना पड़ेगा, ट्रांसफर भी करना पड़ेगा। तो अगर हमारे पास यहाँ पर डीसी करंट है तो इसको जब हमको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करना है, लाइक, लाइक फॉर एग्जाम्पल मैं अभी इंदौर में हूँ, ओमकारेश्वर में हमारे यहाँ इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है, तो अगर वहां पर मान लीजिए डीसी करंट जनरेट हो रहा है और उसको इंदौर तक ट्रांसफर करना है, तो ये काफी डिफिकल्ट प्रोसेस होता है, ठीक है। बट एसी जो होगा आपका, जो कंटिन्यूसली यहाँ पर चेंजिंग, जो आपका बिगड़ा बच्चा है, जो लगातार अपने आप को क्या कर रहा है, चेंज कर रहा है, ठीक है, ये जो है इसके थ्रू अगर हम ट्रांसफर करें तो ये हमारे लिए काफी ईजी होगा, इकोनॉमिकल होगा। यहां पर देखिए क्या क्या हमको रिक्वायरमेंट है। अगर एक जगह से दूसरी जगह एनर्जी को ट्रांसफर करना है तो पहली चीज क्या होना चाहिए, इकोनॉमिकल होना चाहिए, लॉस जो है वो मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। कन्वर्जन, लाइक मुझे कम वैल्यू से ज्यादा में कन्वर्ट करना है, ज्यादा से कम में कन्वर्ट करना है, वो मेरे लिए क्या होना चाहिए, यहाँ पर फ्लेक्सिबल होना चाहिए, ठीक है। तो अगर ये सारी पॉसिबिलिटीज मीट करती है तो वही हमारे लिए करंट क्या होगा, बेटर होगा। अब हम समझते हैं कि एसी क्यों बेटर है डीसी से, कहां कैसे एसी जो है वो सस्ता पड़ता है, कैसे एसी जो है वो इजीली ट्रांसफरेबल है, कैसे उसके अंदर लॉस कम होते हैं, उन सब चीजों को हम लोग यहां पर देखने वाले हैं। Why AC over DC? दोस्तों अब हमारे पास दो टाइप के करंट्स हो गए, एसी और डीसी, और हमको इसको यूज करना है घर में। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि हम इसमें से कौन सा यूज करें, एसी करें या डीसी करें। देखिए कोई भी चीज जब हम लोग यूज करना चाहते हैं इतने बड़े लेवल के ऊपर, तो हमारे पास कुछ कंडीशंस आती है। लाइक फर्स्ट चीज कॉस्ट, कॉस्ट सबसे इंपॉर्टेंट है। जितना सस्ता होगा, जितना इकोनॉमिकल होगा, उतना हमारे लिए बेटर होगा। लेकिन डीसी के साथ एक प्रॉब्लम थी कि डीसी का प्रोडक्शन एज वेल एज उसका जो ट्रांसफर कॉस्ट है वो बहुत ज्यादा हाई होता है। ऐसा क्यों होता है, इसको हम लोग समझते हैं। देखिए हमको जितने ज्यादा दूर ट्रांसफर करना होगा इलेक्ट्रिसिटी को, उतनी ज्यादा हमको पावर की रिक्वायरमेंट होगी ना। Power is just like a litre per second. आपको अगर मान लीजिए एक वाटर को ट्रांसफर करना है एक जगह से दूसरी जगह, ठीक है, तो पावर क्या है यहाँ पर लीटर पर सेकंड, मतलब कितना लीटर वाटर, अ, ट्रांसफर हो रहा है पर सेकंड में। अब देखिए कितना लीटर वाटर ट्रेवल हो रहा है, ये डिपेंड करेगा किसके ऊपर, वाटर के प्रेशर के ऊपर, और दूसरा किसके ऊपर डिपेंड करेगा, पाइप के साइज के ऊपर। जितना ज्यादा पाइप का साइज होगा उतना ज्यादा वाटर ट्रांसफर होगा, या फिर जितना ज्यादा प्रेशर होगा, ठीक है, जितना प्रेशराइज्ड वाटर होगा उतनी तेजी से वो क्या करेगा, मूव करेगा। नाउ अगर हम लोग इसको बात करें इलेक्ट्रिसिटी के टर्म्स में, तो हमारा पावर is equal to क्या होता है, we into आई। तो ये जो हमारा वोल्टेज है वो नियरली आपका क्या कह सकते हैं हम कि प्रेशर के जैसा है, और करंट जो हमारा वो किसके जैसा है, पाइप के साइज के जैसा। मतलब कि अगर मुझे इस प्रेशर को इंक्रीज करना है, सॉरी पावर को इंक्रीज करना है, तो या तो मैं क्या करूं, यहां पर वोल्टेज बढ़ाऊं, लेकिन डीसी का जो वोल्टेज बढ़ाना वो हमारे लिए काफी डिफिकल्ट है। अगर हम बहुत ज्यादा हाई वोल्टेज के ऊपर डीसी को जनरेट करें, ठीक है, तो उसको हम लोग घरों में यूज नहीं कर सकते, क्योंकि इतना ज्यादा वोल्टेज को हम घरों में कैसे हैंडल करेंगे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी। दूसरा, अगर मान लीजिए मैं करंट को इंक्रीज करूं, ठीक है ना, पावर के लिए या तो वोल्टेज या करंट दोनों में से किसी एक को तो इंक्रीज करना पड़ेगा। तो अगर मैं यहां पर करंट को इंक्रीज करने जाता हूं तो देखिए करंट जब बढ़ेगा, करंट जब क्या होगा, बढ़ेगा, तो इसको हैंडल करने के लिए हमको क्या लगेगा, पाइप साइज बड़ा। पाइप साइज बड़ा मतलब क्या कि हमारा जो वायर है उसकी थिकनेस क्या होनी चाहिए, बहुत ज्यादा हाई होना चाहिए, बहुत ज्यादा थिकनेस होना चाहिए। तो हमको ये भी पता है कि जैसे करंट को अगर हमको बढ़ाना है तो वायर जो है उसका रेजिस्टेंस कम होना चाहिए। रेजिस्टेंस कम हो, कब कब कम होता है, जब आपका वायर क्या हो, थिक। अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये थी कि अगर हमको बहुत ज़्यादा डिस्टेंस तक हमको इसको ट्रेवल करवाना है तो ये जो करंट है ये हमको बहुत ज़्यादा रखना पड़ेगा। और कई बार तो आपका ये करंट जो है इसकी वैल्यू इतनी हो जाएगी कि इसको हैंडल करने के लिए हमको लाइक एक बोलेरो बोलेरो बराबर कार की थिकनेस वाला वायर क्या करना पड़ेगा, यूज करना पड़ेगा। लेकिन ये कॉस्ट इफेक्टिव नहीं हुआ, क्योंकि अगर आपका वायर का साइज बढ़ता है तो उस केस में आपका जो कॉस्टिंग है, आपका जो कॉपर का कॉस्ट है वो भी क्या होने वाला है, यहाँ पर इंक्रीज होने वाला है। मतलब कॉस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो डीसी हमारे लिए क्या है, यहाँ पर सफिशिएंट नहीं है। डीसी के साथ हम ये काम नहीं कर सकते, ना तो हम उसका वोल्टेज बहुत ज्यादा बढ़ा सकते हैं, ना ही उसका करंट बढ़ा सकते हैं। एक और यहाँ पर प्रॉब्लम ये थी कि जब भी करंट किसी वायर के थ्रू फ्लो होता है तो उसके अंदर हीट जनरेट होती है। कितनी हीट जनरेट होती है, आई स्क्वायर आर. तो करंट तो बढ़ाना पॉसिबल ही नहीं, क्योंकि अगर हमने करंट बढ़ाई तो हीट बढ़ेगी, हीट बढ़ेगी तो एनर्जी लॉस होगा, ठीक है, जो हम लोग नहीं चाहते। अब इस पिक्चर में यहां पर आता है हमारा एसी करंट। एसी करंट का सबसे बड़ा एडवांटेज यही है कि ये बहुत ही ज्यादा कॉस्ट इफेक्टिव होता है। देखिए जब इनिशियली एसी और डीसी पे काम चल रहा था उस टाइम पर हमको फैराडे अंकल बताकर गए थे कि एसी को जनरेट कैसे करना है, लेकिन उन्होंने हमें ये नहीं बता पाए थे कि इसको यूज कैसे किया जाए। तो थॉमस एल्वा एडिसन जो थे उन्होंने पूरा का पूरा एक सिस्टम डिजाइन किया था जिसके बेसिस पे वो क्या कर रहे थे, एसी जो जनरेट हो रही थी उसको डीसी में कन्वर्ट कर रहे थे, देन उसको क्या कर रहे थे, इंप्लीमेंट करने के लिए अप्लाई करने वाले थे ऑल ओवर द वर्ल्ड. लेकिन उसी टाइम पर पिक्चर में आए निकोला टेस्ला। उन्होंने क्या बोला कि ये जो एसी है, जो बिगड़ेल बच्चा है हमारा, जो क्या कर रहा है, लगातार चेंज हो रहा है, इसको भी हम क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली यूज कर सकते हैं, और ये हमारे लिए क्या होगा, बहुत ही ज्यादा कॉस्ट इफेक्टिव होगा, इकोनॉमिकल होगा। तो उन्होंने इसके ऊपर बहुत सारा काम किया है और आज उसी की वजह से हमारे घरों के अंदर जो रोशनी आ रही है, जो लाइट्स आ रही है, वो उन्हीं की देन है। तो समझते हैं यहाँ पर कि एसी में कॉस्ट का एडवांटेज कैसे हुआ। चलिए देखते हैं। पहली चीज तो क्या कि हमको यहाँ पर अगर लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल करवाना है तो हमारा जो पावर है वो क्या होना चाहिए, बहुत हाई होना चाहिए। ना पावर हाई कब होगा, जब या तो वोल्टेज या करंट हाई हो। करंट अगर हाई रखते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, हीट बहुत ज्यादा जनरेट होगी, हमको किसको हाई रखना पड़ेगा, वोल्टेज को। अब वोल्टेज को डीसी की केस में हैंडल करना हमारे लिए क्या है, बहुत डिफिकल्ट है। अगर हमने एक बार वोल्टेज को बढ़ा दिया घर में यूज करने के लिए, हमको उसको वापस कम करना पड़ेगा, लेकिन हमारे पास ऐसा कोई सिस्टम नहीं है जो ईजिली ये काम हमको करके दे। लेकिन एसी की एक खासियत यह है दोस्तों कि हम लोगों ने पढ़ा है कि देखिए हमने देखा था म्यूचुअल इंडक्शन जब हमने पढ़ा था वहां पर, ठीक है, चंगू और मंगू की जोड़ी जब हम लोगों ने पढ़ी थी तो हमने देखा था कि अगर हम दो कॉइल्स को ऐसा पास में रखें, ठीक है, और एक के अंदर करंट कैसा हो, वेरिंग करंट, इंपॉर्टेंट चीज नोट करना, ये करंट अगर कैसा है आपका, वेरिंग करंट, चेंज होने वाला अगर ये करंट है आपका, जिसको मैं ऐसी बोल सकता हूं, ठीक है, तो यहां पर क्या होगा, इसकी वजह से फ्लक्स जो है वो लगातार इस कॉइल में चेंज होगा और यहां पर क्या होने वाला है, एक इंड्यूस ईएमएफ जनरेट होने वाला है। यहाँ पर क्या होगा, एक इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा। अगर ये करंट चेंजिंग नहीं है, मतलब कि ये करंट अगर मेरा डीसी है तो डीसी चेंज नहीं होता, डीसी अगर चेंज नहीं होता है तो यहाँ पर फ्लक्स का चेंज नहीं होगा, और फ्लक्स का चेंज नहीं होगा तो यहाँ पर ईएमएफ जनरेट नहीं हो पाएगा। पहली चीज तो ये, मतलब इस सर्किट को हम सिर्फ और सिर्फ एसी के लिए यूज कर पाएंगे, ठीक है। अब देखिए एसी के लिए इसको कैसे यूज करेंगे, जब यहाँ पर हमने एसी करंट को अप्लाई किया या वोल्टेज को अप्लाई किया तो ये जो चेंजिंग करंट है ये क्या करेगा, एक चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा, उसकी वजह से इसके अंदर क्या होगा, म्यूचुअल इंडक्शन, और यहाँ पर क्या होने वाला है, आपका एक ईएमएफ जनरेट होने वाला है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर ये होती है कि यहाँ पर कितना ईएमएफ जनरेट होगा ये किस बात पर डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है इसके अंदर जो नंबर ऑफ टर्न्स है इसके ऊपर, ठीक है। अगर मान लीजिए कि एन वन के नंबर ऑफ टर्न्स क्या है, ज्यादा है एज कंपेयर टू एन टू, तो यहाँ पर लेट से कि मैंने हंड्रेड वोल्ट अप्लाई किया, ठीक है, तो यहाँ पर अगर ये एन टू कम है तो यहाँ पर क्या होगा, आपका हंड्रेड से कम वैल्यू का मुझे वोल्टेज मिलेगा। मतलब कि यहाँ पर मैं वोल्टेज को इजीली क्या कर पा रहा हूँ, डाउन कर पा रहा हूँ, स्टेप डाउन कर पा रहा हूँ, ठीक है। नाउ इसका उल्टा भी पॉसिबल है। अगर मान लीजिए कि आपका जो एन टू है, मतलब इसके अंदर जो नंबर ऑफ टर्न्स है, इसको अगर हम लोग क्या कर दें, बढ़ा दें इसके कंपेयर में, लेट से कि एन टू जो है उसके अंदर हंड्रेड टर्न्स है और इसके अंदर क्या है, दस टर्न्स है, ठीक है। तो अब देखिए क्या होगा, यहाँ पर अगर मैंने हंड्रेड वोल्ट अप्लाई किया है तो जिधर टर्न ज़्यादा उधर वोल्टेज ज़्यादा, कितना, कितने ज़्यादा टर्न है इसके कंपेयर में टेन टाइम्स, तो यहाँ पर जो वोल्टेज प्रोड्यूस होगा वो भी क्या होगा आपका टेन टाइम्स। देखिए वोल्टेज यहाँ पर क्या होगा आपका टेन टाइम्स, मतलब hundred into ten one thousand volt. तो देखिए कितना आसान है, वोल्टेज को कम करना और ज़्यादा करना एसी के केस में क्या होता है, बहुत आसान होता है। यही हमको यहाँ पर एडवांटेज देता है कि जब हम पावर की बात करते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर करंट को इंक्रीज करने की जगह हम क्या करेंगे, वोल्टेज को इंक्रीज कर देंगे। और वोल्टेज अगर आपका इंक्रीज हो गया तो करंट क्या होगा, ऑटोमेटिक कम होगा ना। पावर क्या है, V into आई, तो अगर V ज़्यादा है तो I को हमको कम भी रखेंगे तो चलेगा, और I अगर कम है तो आपका जो लॉस होगा एनर्जी का लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसमिशन में, वो क्या होने वाला है, यहाँ पर आपका काफ़ी कम होने वाला है। तो ये एक सबसे बड़ा एडवांटेज एडवांटेज होता है आपका एसी का। अब दूसरी चीज़ ये कि वोल्टेज को हमने बढ़ा तो दिया, अब अगर हमको इसको घर में यूज़ करना है तो हम इसको कम भी तो कर सकते हैं ना सेम तरीके से। इस डिवाइस को हम बोलते हैं ट्रांसफार्मर, जिसको हम डिटेल में आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इससे हम क्या कर सकते हैं, कम। आपने देखा होगा कि आपके घरों के पास डीपियां लगी होती है, तो जो सप्लाई होती है, जो मेन लाइन आती है, वो एक हज़ार वॉट या ग्यारह हज़ार वॉट या ऐसे करके अलग अलग वोल्ट पे आपकी लाइन्स क्या करती है, वोल्टेज को ट्रांसफर करती है, और घर में हमको चाहिए टू ट्वेंटी। तो वो जो ट्रांसफार्मर होता है ना, मेन लाइन डायरेक्टली उसके अंदर आती है, वो ट्रांसफार्मर क्या करता है, वोल्टेज को कम करता है और वही हमारे घर में सप्लाई होता है। तो हमारी एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम को यहाँ पर क्या कर दिया, एसी ने दूर कर दिया है, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा यहाँ पर क्या होता है एडवांटेज। दूसरी चीज इसका प्रोडक्शन। देखिए डीसी अगर हमको प्रोड्यूस करना है तो ज़्यादा डिस्टेंस तक हम इसको ट्रांसफर नहीं कर पा कर सकते। इसका मतलब क्या है कि फॉर एग्जांपल मेरे को मान लीजिए एक एरिया में करंट का सप्लाई करना है, तो मुझे उस एरिया में एक किलोमीटर की रेडियस के अंदर ही एक डीसी जनरेटर चाहिए जो क्या करे, वहीं के वहीं जनरेट करे और वहीं के वहीं हम उसको यूज़ करें। लेकिन ये देखिए ना कितना कितना लाइक फॉर एग्जाम्पल मुझे अगर एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाना है पूरे सिटी के अंदर अगर मुझे हर घर में वाटर ट्रांसफर करना है, ट्रीटेड वाटर, अच्छा वाटर, तो क्या ये सही होगा कि मैं हर घर में एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाऊं, या फिर ये बेटर होगा कि मैं एक जगह पर सेंट्रलाइज सिस्टम बना दूं, वहां पर पूरा वाटर ट्रीट हो रहा है, देन उसको सप्लाई करें। तो डेफिनेटली घरों में लगाना पॉसिबल नहीं है। सेम काम यहाँ पर डीसी के साथ है कि डीसी को हर घर में या एक पर्टिकुलर एरिया में हमको जनरेटर लगाना कॉस्ट इफेक्टिव नहीं होगा, ठीक है। तो बेटर तरीका क्या है कि हम कहीं दूर जाकर क्या करें, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करें, देन उसको ट्रांसफर करें। लेकिन डीसी को ट्रांसफर करना डिफिकल्ट था, वो अभी हमने देखा। तो नाउ एसी इसमें कैसे एडवांटेज देता है हमको? पहली चीज़ तो लॉन्ग डिस्टेंस में आपका जो ट्रांसमिशन है उसका कॉस्ट यहाँ पर कम हो गया। क्यों? क्योंकि हम वोल्टेज को इजीली कम ज़्यादा कर पा रहे हैं, तो पावर को हम बढ़ा पाएंगे इजीली और कम भी कर पाएंगे, ठीक है। नाउ अब इसका जनरेशन की बात करें तो देखिए एसी जनरेट कैसे हुई थी, दो मैग्नेट है, उसके बीच में आप एक कॉइल को घुमा रहे हो, ठीक है, तो एसी जनरेट हो रही, बहुत आसान है। तो अब मान लीजिए कहीं पर पानी गिर रहा है, झरना, पानी ऊपर से नीचे की तरफ गिर रहा है, झरने के नीचे हमने लगा दिया टरबाइन और टरबाइन से कनेक्ट कर दिया। टरबाइन क्या, जो रोटेट हो, ठीक है, तो जैसे ही पानी गिरेगा ये रोटेट हो रहा है और इस टरबाइन से हमने कनेक्ट कर दिया किसको, हमारी कॉइल को, जो कहाँ घूम रही है, मैग्नेटिक फील्ड के अंदर। अब मैग्नेटिक फील्ड के अंदर अगर वो कॉइल घूमेगी तो हमको क्या मिल जाएगी, इलेक्ट्रिसिटी, सिंपल है। तो एसी का जनरेशन क्या होता है आपका, बहुत ज़्यादा ईजी होता है। इजीली हम इसको स्टेप अप स्टेप डाउन कर सकते हैं, साथ ही इजीली हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मुझे एसी को डीसी में कन्वर्ट करना है तो इसके, इसके लिए मेरे पास होते हैं रेक्टिफायर्स। रेक्टिफायर्स मुझे ये काम क्या करके देंगे, बड़ी ही आसानी से करके देंगे। तो ये काफ़ी सारे यहाँ पर हमारे पास एसी के एडवांटेजेस होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एसी के अगर एडवांटेजेस है तो डेफिनेटली यहाँ पर इसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी होने वाले हैं, जिसको हम लोग देखते हैं। चलिए एसी के कुछ हम लोग यहाँ पर डिसएडवांटेजेस देख लेते हैं। तो वैसे इसके डिसएडवांटेजेस ज़्यादा नहीं है, ठीक है, इसके जितने एडवांटेजेस है उसके कंपेयर में डिसएडवांटेज कुछ भी नहीं है इसका, एक दो परसेंट है। चलिए पहला क्या होता है, more dangerous than DC. AC जो होता है हमारा जनरली डीसी के कंपैरिजन में ज़्यादा डेंजर होता है। अगर हमको एसी से शॉक लगेगा तो वो हमारे लिए क्या होगा, थोड़ा सा ज़्यादा डेंजरस होगा, ठीक है। सेकंड और मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है इसका स्किन इफेक्ट। स्किन इफेक्ट का मतलब क्या होता है कि फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पर क्या एक वायर है, ठीक है, तो एसी जो होता है ना आपका, वो क्या होता है, स्किन से फ्लो होता है। स्किन से फ्लो होता है मतलब आउटर लेयर से, अंदर से आपका एसी फ्लो नहीं होता है। ये हमेशा क्या होता है, स्किन से फ्लो होता है। फॉर एग्जांपल एक मैंने मोटा सा वायर लिया तो ये क्या होगा, इसके सिर्फ स्किन के ऊपर क्या होगा, एसी फ्लो होगा, बीच में से फ्लो ही नहीं हो रहा है, तो बीच वाला पोर्शन क्या हो गया मेरा, वेस्टेज हो गया। लेकिन डीसी क्या होता है, पूरे इसमें से फ्लो होता है, ठीक है। अब इस प्रॉब्लम को रिमूव करने के लिए, इस प्रॉब्लम को जो कि क्या है कि हमारा जो एसी है वो क्या कर रहा है, सिर्फ यहाँ पर सरफेस से फ्लो हो रहा है, ठीक है। इसको रिमूव करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक वायर की जगह हम क्या करते हैं, बंच ऑफ वायर्स यूज करते हैं। आपने देखा होगा कि आपके घरों में जब वायर्स लेकर आते हैं तो उसमें क्या होता है, आपके ऐसे बंच ऑफ वायर्स होते हैं जो क्या होते हैं आपके ऐसे मुड़े हुए होते हैं एक दूसरे से, ठीक है। तो ऐसे बंच ऑफ वायर, पतले पतले वायर यूज करते हैं। तो पहले मुझे एक क्वेश्चन आता था कि यार क्यों नहीं एक बड़ा वायर ही क्यों नहीं यूज कर लेते, ऐसे पतले पतले क्यों रखते हैं? तो उसका कारण क्या होता है, स्किन इफेक्ट को रिड्यूस करने के लिए। जब हम यहाँ पर देखिए पतले पतले वायर्स का यूज करेंगे, ठीक है, तो हर वायर की स्किन पे से क्या होगा, देखो करंट फ्लो होगा, ये ये ये, तो पहले जो सिर्फ एक वायर की स्किन से हो रहा था वो क्या हो रहा है अभी हर वायर की स्किन से हो रहा है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इस स्किन इफेक्ट को रिड्यूस कर सकते हैं। नाउ थर्ड इंपॉर्टेंट चीज क्या है, can not be used in electroplating. Electroplating क्या होता है कि फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पर एक आर्टिकल मैंने कुछ बनाया, इसके ऊपर मुझे क्या करना है, पॉलिश करना है, ठीक है, कोई भी एक मेटल की मुझे पॉलिश करना है। तो हम क्या करते थे, इसको एक सॉल्यूशन वगैरह के अंदर रखते थे, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर एक करंट वगैरह पास करवाते थे, उससे इसके ऊपर क्या हो जाती थी, आपकी प्लेटिंग होती थी। केमिस्ट्री वाला पार्ट है, वहाँ आप देखिएगा डिटेल में इसको। तो डीसी के साथ हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग ईजिली कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि डीसी की पोलैरिटी चेंज नहीं होती है। एक बार हमने इसको पॉजिटिव मान लीजिए, इसको नेगेटिव कर दिया, इसको पॉजिटिव कर दिया, ठीक है, तो आपका ये क्या होगा, फिक्स हो गया। बट एसी के साथ में क्या हो रहा है, ये चीज़ लगातार चेंज हो रही है, तो एसी में हम इसको यूज नहीं कर सकते, ठीक है, ये इसका एक डिसएडवांटेज होता है। चलिए, आई होप आपको ये पूरा टॉपिक समझ में आया होगा। यहाँ पर अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए, हम उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ये आती है कि जब एसी के बारे में निकोला टेस्ला ने सब कुछ हमको बताया था, उस टाइम पर एक बड़ी प्रॉब्लम ये भी थी कि उसके पहले तक हम लोग डीसी पे सारा काम कर रहे थे। मतलब देखिए, करंट का हमको रिक्वायरमेंट क्यों है, या तो मोटर चलाना है या फिर हमको क्या करना है, लाइट प्रोड्यूस करना है, लाइट जलाना है, ठीक है। तो मोटर चलाने के लिए हमारे पास जो मोटर्स है वो कंफर्टेबल होना चाहिए किसके साथ, एसी के साथ। लेकिन उस टाइम पर सारी की सारी जो मोटर्स थी वो किसे डिजाइन की गई थी, डीसी को ध्यान में रख के, ठीक है। तो ये डिफिकल्ट था उस टाइम पर। तो उस टाइम पर क्या किया जाता था कि जनरेट तो एसी की जाती थी, उसको डीसी में कन्वर्ट किया जाता था, देन मोटर चलाई जाती थी। बट जब निकोला टेस्ला आए, इन्होंने जब एसी के एडवांटेजेस के बारे में हमको बताया, तो यहाँ पर एक और चीज़ ये आ गई थी कि हमको एसी मोटर्स भी जनरेट करना पड़ेगी, ठीक है, कि एसी मोटर कैसे जनरेट करें जिससे हम लोग क्या करें, इसीलिए ईजिली एसी का यूज करके उस मोटर को चला सके। तो ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट सा कॉन्सेप्ट होता है। एसी मोटर एक बड़ा ही सिंपल सा टॉपिक है। इन्होंने ये ऐसा कुछ सोचा कि हम बिना किसी एक, एक मान लीजिए मेरे पास एक कॉइल है, बिना किसी कॉन्टेक्ट के अगर ये कॉइल रोटेट करने लग जाए, ठीक है, बिना किसी चीज़ को टच करे ये कॉइल क्या करने लग जाए, रोटेट करने लगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने पेन को यहाँ पर ऐसा छोड़ दिया, ऊपर से कुछ भी नहीं पकड़ा और ये ऑटोमेटिक क्या करे, रोटेट करे, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि एसी मोटर जनरेट कर पाएंगे और ये काम हमारा एसी की हेल्प से पॉसिबल हो पाया, क्योंकि एसी जो होता है वो आपका रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। इसको हम देखेंगे जब हम मोटर के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। तो आज का ही आपका इंट्रोडक्शन वीडियो था, इसी के बारे में, इसी एसी के बारे में हम लोग डिटेल में आगे पढ़ने वाले हैं, इससे रिलेटेड टर्म्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, इसकी जो प्रॉपर्टीज है, कैसे सर्किट के अंदर ये बिहेव करती है, उन सब चीज़ों को हम लोग आगे देखने वाले हैं। तो बने रहिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।